आजादी का अमृत महोत्सव।
आजादी का सफर आकाशवाणी के संग। भारत का शानदार स्वाधीनता संघर्ष आधुनिक विश्व के महानतम संघर्षों में से एक है। आकाशवाणी आपके लिए रोजाना ला रही है इस शानदार संघर्ष की झलक।
I am Rajagopalachari and I am speaking from Madras All India Radio Broadcasting Station. I have been given the honor of inaugurating this Hindustan Akashvani in Madras.
आप सुन रहे थे स्वाधीनता सेनानी और भारत के अंतिम Governor-General और इस पद पर रहे एकमात्र भारतीय Chakravarti Rajagopalachari को, जिन्होंने Madras All India Radio के शुभारंभ के अवसर पर ये उद्गार व्यक्त किए थे।
The new Akashvani is intended to cover not only the city of Madras but the districts in the province. It will broadcast messages and programs from outside the province and even from countries abroad.
Rajaji के नाम से लोकप्रिय राजगोपालाचारी का जन्म 10 दिसंबर 1978 को Thorapalli में हुआ था। वे Mahatma Gandhi के विश्वस्त नेता थे।
उन्होंने Madras के Presidency College से विधि की उपाधि ली और Salem में आपराधिक मुकदमों में वकालत शुरू कर दी। 1917 में Salem की नगरपालिका के अध्यक्ष बनने के बाद उनका सार्वजनिक जीवन शुरू हुआ। गांधी जी से प्रभावित होकर उन्होंने वकालत छोड़ दी। उसके बाद Rajaji पूरी तरह स्वतंत्रता आंदोलन के लिए समर्पित हो गए।
उन्होंने Rowlatt Act के विरुद्ध सत्याग्रह, असहयोग आंदोलन, Vaikom Satyagraha और सविनय अवज्ञा आंदोलन में भाग लिया। जब Mahatma Gandhi ने 1930 में दांडी मार्च शुरू किया तो राजगोपालाचारी ने Madras Presidency के Vedaranyam में नमक कानून तोड़ा। स्वतंत्रता संघर्ष में सक्रिय रूप से भाग लेने के लिए उन्हें पांच बार जेल भेजा गया।
1937 में Madras में चुनावों के बाद कांग्रेस Madras Presidency में सत्ता में आई और Rajaji Presidency के प्रथम प्रीमियर निर्वाचित हुए। राजगोपालाचारी उन्नीस में मंदिर प्रवेश प्राधिकार और क्षतिपूर्ति अधिनियम लाए, जिसके तहत तथाकथित निम्न जाति के लोगों को मंदिरों में प्रवेश की अनुमति मिली।
Rajaji Madras से संविधान सभा के लिए निर्वाचित हुए। वे विभाजन के दौरान पश्चिम बंगाल के गवर्नर भी नियुक्त किए गए। स्वतंत्रता के उपरांत Rajaji को भारत का अंतिम गवर्नर चुना गया और वे इस पद पर 21 जून 1948 से 26 जनवरी 1950 तक रहे। उन्होंने उन्नीस सौ बावन से उन्नीस सौ चौवन तक तमिलनाडु के मुख्यमंत्री की जिम्मेदारी भी।
प्रसिद्ध लेखक भी थे, जिन्होंने भारतीय अंग्रेज़ी साहित्य में अविस्मरणीय योगदान दिया। उन्हें कर्नाटक संगीत शैली में कुरई ओनरम इल्लई गीत लिखने का श्रेय भी हासिल है। उनके सर्वाधिक लोकप्रिय साहित्य में महाभारत और रामायण का अंग्रेज़ी भाषा में लेखन भी शामिल है। भारतीय राजनीति और साहित्य में योगदान के लिए Rajaji को उन्नीस सौ चौवन में भारत रत्न से सम्मानित किया गया। 25 दिसंबर 1972 को Rajaji का निधन हो गया।